नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Mukesh Pancholi आप सबका स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आपके अपने digital platform mukesh pancholi channel पर। मेरे प्यारे साथियों, आज हम बात करेंगे राजस्थान के सीमेंट कारखानों के बारे में, सीमेंट उद्योगों से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में। मेरे प्यारे साथियों, सीमेंट उद्योग एक खनिज आधारित उद्योग है जिसका कच्चा माल चूना पत्थर होता है। चूना पत्थर से सीमेंट का निर्माण किया जाता है। भारत में सीमेंट उत्पादन में राजस्थान का प्रथम स्थान है और राजस्थान में सर्वाधिक मात्रा में सीमेंट उत्पादित होती है चित्तौड़गढ़ के अंतर्गत। सीमेंट उद्योगों के बारे में अगर इतिहास की बात करें तो राजस्थान का पहला सीमेंट कारखाना दोस्तों 1915 में स्थापित हुआ था, लाखेरी। लाखेरी कहां पर? बूंदी में। उस कारखाने का नाम था क्लिक निक्सन कंपनी, जिसे दोस्तों 1936 में एसीसी कंपनी द्वारा टेक ओवर कर लिया गया था। उसके बाद दोस्तों राजस्थान के अंदर स्वतंत्रता के बाद राजस्थान का पहला सीमेंट कारखाना उन्नीस सौ अट्ठा-, उन्नीस सौ तिरपन में आपका दोस्तों जयपुर सीमेंट कारखाने के नाम से सवाईमाधोपुर में स्थापित किया गया था। ये स्वतंत्रता के बाद स्थापित होने वाला पहला राजस्थान का कारखाना था जो उन्नीस सौ अट्ठावन में बंद कर दिया गया और यहां से उत्पादित जो सीमेंट थी वो त्रिशूल सीमेंट नामक उत्पादन यहां पर होता था। दोस्तों बात करते हैं आपका जेके सीमेंट कारखाना। जेके सीमेंट कारखाना दोस्तों उन्नीस सौ चौहत्तर में बना था। ये निम्बाहेड़ा चित्तौड़गढ़ में स्थापित हुआ था और कारखाना जो उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा कारखाना, उत्पादन की दृष्टि से सबसे ज्यादा जो सीमेंट उत्पादित होती है वो जेके सीमेंट कारखाना निम्बाहेड़ा चित्तौड़गढ़ में उत्पादित होती है। उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी चित्तौड़गढ़ के अंदर। दोस्तों उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का जो सबसे छोटा कारखाना वो श्री राम सीमेंट कारखाना जो रामनगर कोटा में, श्री राम सीमेंट कारखाना जो रामनगर कोटा में उत्पादन की दृष्टि से सबसे छोटा कारखाना। दोस्तों इसी के साथ साथ बात करें तो अल्ट्राटेक सीमेंट कारखाना जो कोटपुतली जयपुर में है, उत्पादन क्षमता की दृष्टि से, यानी उत्पादन क्षमता सबसे अधिक है, उत्पादन क्षमता सबसे ज्यादा है, लेकिन सीमेंट होती कम उत्पादित, जबकि सबसे ज्यादा सीमेंट उत्पादित होती है निम्बाहेड़ा चित्तौड़गढ़ के अंतर्गत। इसी के साथ साथ दोस्तों आपको ये बता दूं कि राजस्थान में सफेद सीमेंट कारखाने तीन हैं, जिसमें सर्वाधिक सफेद सीमेंट जो उत्पादित होती है वो खारिया खंगार जोधपुर में होती है। राजस्थान का पहला सफेद सीमेंट कारखाना उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित हुआ था, जिसका नाम था जेके व्हाइट सीमेंट कारखाना। ये दोस्तों गोटन नागौर में स्थापित है। राजस्थान का दूसरा सफेद सीमेंट कारखाना उन्नीस सौ अट्ठासी में स्थापित हुआ था, जिसका नाम था बिल्डा व्हाइट सीमेंट कारखाना। ये दोस्तों खारिया खंगार जोधपुर में स्थापित हुआ था और सबसे ज्यादा सबसे बड़ा सीमेंट कारखाना। राजस्थान का तीसरा सफेद सीमेंट कारखाना दो हज़ार पाँच में मांगरोल चित्तौड़गढ़ में स्थापित हुआ था, जिसका नाम था बिल्डा व्हाइट सीमेंट कारखाना। तो ये थी दोस्तों राजस्थान के प्रमुख सीमेंट उद्योगों से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी। मेरे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और इसी प्रकार के शॉर्ट्स वीडियोज के लिए बने रहिए दोस्तों Dr. Mukesh Pancholi चैनल के साथ। आप सबका दिन शुभ रहे। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू सो मच।